सो वाइस जैसे कि आप सको पता ही है कि Big Boss of TD3 से नीज़त गुए अतको बाहर कर दिया गया है कि आपको पता है मैं Big Boss के घर से ऐलिमिनेट हो गया हूँ तो जैसे मैं अपने दोस्तों के साथ, अपने घरवारों के साथ, जैसे मैं अपने घर पे रहता था वैसे ही मैं इस Big Boss के घर में भी रहा हूँ सब के साथ हस बोल के बात करना, अपने आस पास के माहौल को खुशाल करना किसी भी प्रोब्लम का हल, लड़कर या गुसा करके नहीं, बलकि उसको समझा कर और प्यार से करना क्योंकि दोस्तों प्यार में बहुत ताकत होती है मेरा मोटिव बस यही था कि Big Boss जैसा बड़ा शोग गाड़ी कलोच देकर लड़कर नहीं ये शोग प्यार और सचाई से भी जीता जा सकता है मुझे Big Boss के प्यारे घर में जितने भी दो-तिन दिन मिले उनमें मैंने सही चीज के लिए और सब के लिए आवाज उठाई मुझे कुछ और वक्त मिलता Big Boss के घर में रहने का मुझे इस Big Boss के घर में मिले थे वो लोग मुझे जाता देखकर फूट फूट कर रो रहे थे बक्की दोस्तों जिंदिगी में तो उतार चड़ाव चलते ही रहते हैं आप लोग सपोर्ट बना गे रखो राम राम जैहिंद जै बारत इस वीक्ते नॉमिनेशन्स में शिवानी और निरज नॉमिनेट हुए थे अगर वोटिंग की बात करें तो निरज के वोट शिवानी से काफी ज़़ा थे लेकिन फिर भी उने बाहर कर दिया गया बाहर आको उन्होंने इस पर अपना रियक्शन भी दिया देखियो उन्होंने क्या का यह अपने नीरज भाई आपने बिग बोस में देखा होगा इनको सो से भार कर दिया गया क्यों मैं इंदुस्तान के भाई उसे बात पुछना चाहता हूं पता को ने अपने भारत को इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट करने वाला भाई बोकसर है हमारे देश की आनमानसान और इनी को भाई कर दिया अब तुम लोग कर क्या रहे हो इंदुस्तान के भाई हो उन लोग को ये लोग परमोट कर रहे है जो इंदुस्तान के लिए कुछ करके नहीं आते ना जाते और हमारे भाई को बाहर कर दिया अब मैं देखना चाहता हूँ कौन-कौन भाई के साथ है अगर तुम लोग चाहते हो ना कि ये गलत गेम खेला गया है तो भाई अब देख ले ना तुम लोग को क्या करना है तो गाईस आपको गलता है कि बिग बॉस ने निरेज को इस तरह निकाल कर गलत क्या या नहीं कमेंट करके जरूर बताना